टूटता गढ़वाल, डॉक्टर कुलदीप गौड़ जिज्ञासु की कलम से। इस लेख से आप असहमत हो सकते हैं, आपकी असहमति स्वीकार्य है। मुझे सुधार का अवसर मिलेगा, पुनश्चिंतन का अवसर प्राप्त होगा। तथापि यह केवल अपनी अनुभूत अभिव्यक्ति है। यह अभिव्यक्ति भी सांकेतिक है। गढ़वाल यद्यपि एक पहाड़ी क्षेत्र है और पहाड़ का अर्थ है दृढ़, हमेशा किसी भी चुनौती के सामने चट्टान की तरह अड़िग रहे। लेकिन मैं अपने अनुभव से और चारों ओर की प्रतिक्रियाओं से गढ़वाल को त्रस्त पा रहा हूँ। गढ़वाल का सामाजिक ताना बाना बहुत ही झीना नजर आ रहा है, जो न जाने किस हलचल से टूट जाए। कुछ कुरीतियां रीतियों में बदल रही हैं, कहीं विश्वास डगमगा रहा है, कहीं जीवन जीने की शैली में बदलाव हो रहे हैं, कहीं सामाजिक परंपरा संक्रमण के दौर से गुजर रही है और पूर्णतया नयापन चाहती है। लेकिन वह नयापन क्या है, कैसा होना चाहिए, क्या वह सुखदाई है, क्या इसमें सारे समाज का हित है या व्यक्तिगत हित मात्र है? इन प्रश्नों की ओर किसी नएपन को चाहने वाले का ध्यान नहीं है। ऐसे में किसे सही माना जाए, परंपरा को या नई सोच की आधुनिकता को? और इस आधुनिकता को प्रश्रय देने का श्रेय अधिकांश उस पीढ़ी को है जिसने अपना वक्त गुजार लिया है और वह अब जीवन के तीसरे पायदान पर है। इस नएपन का क्या हश्र होगा, यह नहीं कहा जा सकता, क्योंकि हश्र अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाएगा। वह इसलिए कि जब दिखने लगेगा कि विनाश होने लगा है, तभी आने वाली पीढ़ी सुधार के उपाय कर उसे ठीक कर लेगी या पूरा प्रयास करेगी विनाश को रोकने की। विनाश भले ही रुके या न रुके, लेकिन विनाश पूर्णता को कभी भी प्राप्त नहीं कर सकता। यह हर युग का सिद्धांत रहा है, इसलिए पूर्ण विनाश कभी नहीं होता। लेकिन जो नुकसान कालकुक्षी में रह जाता है, उसके निशान केवल बुद्धिमान मनुष्यों को ही दिखते हैं। इन सामाजिक दशाओं के कारण और चिन्ह कुछ इस प्रकार हैं। राजनीति। राजनीति सदा ही समाज को प्रभावित करती है और उत्तराखंड में गतिमान राजनीति भी उत्तराखंड की सामाजिक दशा को उक्त रूप से प्रभावित कर रही है। राजनीति से प्रभावित योजनाएं गढ़वाल के समाज को जुगाड़ू बनाने का महनीय कार्य कर रही हैं। यहाँ आवश्यकता नीतियों के साथ नीतियों के क्रियान्वयन की भी है, जो कि नदारत है। सरकारें योजनाएं तो जारी कर देती हैं, लेकिन लाभार्थी को लाभ लेने के लिए जिन प्रपंचों से गुजरना पड़ रहा है, उसके निराकरण की व्यवस्था नहीं करती।
उसके उदाहरण के लिए मैं ही एक गढ़वाली पर्याप्त हूँ, जिसके पास विगत 10-15 वर्षों के सयानेपन और इन प्रपंचों से उलझने का अनुभव है। नंबर दो, पलायन। गढ़वाल पिछले कुछ दशकों से पलायन से त्रस्त है। पलायन के कारण गढ़वाल की रौनक नदारत हो गई है। घर बार चढ़बाग लग्या छिन, जिसका प्रभाव सामाजिक ताने बाने पर भी साफ दिखाई पड़ रहा है। कहीं त्योहारों की रौनक फीकी हो गई है तो कहीं मांगलिक कार्यों की कमी व उनमें उत्साह समाप्त होने लगे हैं। हालांकि कोरोना काल में कुछ गढ़वाली परदेशियों ने कुछ मात्रा में गढ़वाल को थोड़ा सा पैतृक रूप से चमकाया जरूर है, लेकिन वहाँ अब भी रौनक नहीं लौटा सके हैं। कुछ एक अपवाद हो सकते हैं, लेकिन पलायन ने यहाँ के निवासियों में भी निराशा और कुंठा को भर दिया है, जिससे विकास की गति और उत्साह मंद पड़ गया है, जिससे गढ़वाल की ऊर्जस्विता धूमिल हो रही है। नंबर तीन, बेरोजगारी। यद्यपि इसका बीज पहले व दूसरे बिंदु में है, फिर भी बेरोजगारी के कारण भी गढ़वाल का सामाजिक ताना बाना विखंडित हो रहा है। जिसके पास काम है वह भी डरा हुआ है और जिसके पास काम नहीं है वह भी कुंठाग्रस्त है, जिससे सामाजिक सौहार्द को प्रकट होने का अवसर नहीं मिल पा रहा है। और जब नागरिक मिलेंगे ही नहीं, साथ बैठेंगे ही नहीं, किसी कार्य में एक साथ आएंगे ही नहीं, तो सामाजिक समरसता का ह्रास तो होगा ही। यद्यपि यहाँ सौहार्द न पनपने का व्यक्तिगत दुर्गुण और पूर्वाग्रहग्रस्तता भी कारण है, लेकिन इन गुणों का जन्म उक्त कारण अर्थात बेरोजगारी से भी हुआ है। इस तथ्य को नकारा नहीं जा सकता। नंबर चार, मद्य। मद्य सेवन भी सामाजिक ताने बाने को त्रस्त करने का एक उद्दीप्त कारण है। यद्यपि कहीं कहीं यह लोगों को जोड़ता हुआ भी दिखाई पड़ता है, लेकिन सृजनात्मक विकास की गति की प्रगति में यह बाधक है। इससे चारों ओर बेवजह की बातें पनप रही हैं, लोगों की कार्यक्षमता प्रभावित हो रही है। वैमनस्यता, चाटुकारिता जैसी कुरीतियों के जन्म से सामाजिकता का ह्रास हो रहा है। कोई भी तत्व आवश्यकता से अधिक विनाशक हो जाता है और संतुलन में औषधि। नंबर पाँच, छुई, छुयावपन, गपाष्टक, गप्पबाजी। गढ़वाल की सामाजिकता को नुकसान पहुंचाने वाला यह एक रहस्यमय तत्व है। एक ऐसा तत्व जिसमें मजा ही मजा है और बुद्धि के लिए एक नशा है। आदमी को पता भी नहीं चलता है यह विष समाज की नसों में कैसे व्यक्ति को विद्वेषी बना रहा है। आप जहां कहीं घूम लीजिए, किसी दुकान पर बैठ जाइए, किसी गाड़ी में बैठे हों या किसी समारोह में गए हों, ये गप्प शास्त्र आपको अनायास सुनने को मिल जाएगा और इसमें परोसा जा रहा होगा किसी की निंदा, किसी के घर की दास्तान, किसी परिवार की उन्नति में भी अवगुण तलाशने की कला।
किसी गरीब का उड़ता मजाक, निकम्मेपन की बेशर्म सीमा। यहाँ आपको दिखाई देगा कि कैसे लोगों को अपने जीवन की उन्नति की योजनाओं का चिंतन करने के बजाय दूसरों के समाचार अर्जित करने के लिए अमूल्य और निस्सीम समय है। मतलब कि लोगों के पास अपना भला करने के लिए समय नहीं है, लेकिन दूसरों के यहाँ क्या चल रहा है यह जानने के लिए असीमित अर्थात निस्सीम समय है। इस गपबाजी ने भी गढ़वाल के सामाजिक ताने बाने को छिन्न भिन्न कर दिया है, क्योंकि इन गप्पों में अक्सर किसी अन्य की बुराई की जा रही होती है और न चाहते हुए भी इस मंडली में बैठा सज्जन भी यह काम कर ही जाता है। और दूसरा यह कि यह निंदा जब उस व्यक्ति जिसकी बुराई की जा रही होती है उस तक पहुंचती है और पहुंचाते भी इसी मंडली के सदस्य हैं, तो वह व्यक्ति भी विनाश ही करता है, अगर प्रगतिशील न हुआ तो, जिसकी संभावना न्यून ही है। नंबर छः, पारिवारिक विघटन। यद्यपि यह गतिमान विषय का ही चिन्ह है, लेकिन बिगड़ने पर और बिगाड़ देना यह कहीं से भी सही नहीं। सामाजिक ताने बाने की त्रस्तता से पारिवारिक विघटन हुए हैं। परिवारों के अंदरूनी कलहों से संयुक्त परिवारों से एकल परिवारों का जन्म हुआ है। इसलिए गढ़वाल में अब केवल बुजुर्ग रह गए हैं, जो पैतृक संपत्ति के संरक्षक मात्र रह गए हैं। जैसा कि ऊपर कहा गया था कि सामाजिक विघटन के बहुतायत में जिम्मेदार तीसरी अवस्था वाले लोग हैं। ये बुजुर्ग ही चौथी अवस्था वाले हैं। हाँ, कुछ बुजुर्गों को तीसरी अवस्था वाला ही गिना जाएगा, क्योंकि वे अभी तीसरी वाली जवाबदारी पूरी नहीं कर पाए हैं। ऐसे पारिवारिक विघटन में संवादहीनता नामक राक्षस ने जन्म ले लिया है, जिसका परिणाम यह हो रहा है कि जब भी किसी व्यक्ति को किसी की आवश्यकता अनुभूत हो रही है तो उसे कोई नहीं मिल पा रहा है। वह एकाकी जीवन जीने को मजबूर है। इस परिस्थिति का परिणाम यह होगा कि आने वाले समय की पीढ़ियों को अपने मूल का पता भी न होगा। न कोई श्राद्ध कार्य होगा, न तर्पण, न कोई सांस्कृतिक आयोजन, न सामाजिक मेल मिलाप। हम आदि मानवों के उस युग में पहुंच जाएंगे जहां बच्चे पैदा करना ही स्त्रीत्व और पुंस्त्व रह जाएगा। ऐसी अवस्था को देखकर गीता के प्रथम अध्याय में अर्जुन का विलाप याद आता है, जब वह कृष्ण से अपनी दैन्यता प्रकट करते हैं। इस स्थिति के लिए गीता में बड़ा संवेदनशील शब्द प्रयुक्त किया गया है, लुप्त पिंडोदक क्रिया, अर्थात लुप्त अर्थात गायब हो गई है पिंड और जल की क्रिया जहां या जिसकी।
अपने ही हित को ध्यान में रखना और दूसरे के हित, दुख और मनोभाव का ध्यान न रखना ही पारिवारिक विघटन को जन्म दे रहा है। इसके अतिरिक्त और भी तथ्य हो सकते हैं, किंतु समय की कमी के कारण इतना ही समेट पा रहा हूँ। यदि यहाँ के लोग मिलकर विश्वासपूर्वक एक दूसरे का साथ देकर भी कार्य करते रहें तो गढ़वाल की रौनक लौट सकती है। घर घर में लक्ष्मी निवास कर सकती है। घर घर में चहचहाते बच्चे हो सकते हैं। हर दिन त्योहार हो सकता है। बुजुर्गों की मीठी कहानियाँ हो सकती है। बड़ों की अनुशासित डांट हो सकती है। छलकता जल हो सकता है और सुनहरा कल हो सकता है। लेख अच्छा लगे तो शेयर कीजिएगा, न लगे तो टोक दीजिएगा। अभिव्यक्तिकर्ता डॉक्टर कुलदीप गौड़ जिज्ञासु, प्रवक्ता अटल उत्कृष्ट राजकीय इंटर कॉलेज कांसखेत। आशा है आपको अच्छा लगा होगा। धन्यवाद, नमस्कार।